अलो दोस्तों वेलकम टू टू चैनल नॉलेज इन जेनल मेरे नाम आमित पश्यप और आपका स्वागत है मेरे इस चैनल पे और दोस्तों आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि मुबाइल फोन के अंदर आप PDF को मर्ज कैसे कर सकते हैं ज स्क्रीन पे प्ले स्टोर पर जाएंगे और इस अप्लिकेशन का नाम है PDF-Element तो यहाँ पे PDF-Element हम सर्च कर लेते हैं तो यह PDF-Element की जो है यह वहली अप्लिकेशन है यह इंटरफेस आप देख रहे हैं वंडर शेयर अगर आप जानते हों यह काफी बड़ी कंपनी है वंडर शेयर की यह जो एप है इसको मैं इस्टॉल कर लेता हूं तो दोस्तो फाइनली जब यह ओपन होगा तो आप देखेंगे यह आप पे अलरड़ी उसने फोल्डर ले ले लिए हैं तो आप ऐसे फोल्ड पड़े हैं इनको मुझे अगर जो है करना है merge तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़े का है तीन डॉट्स आप देख रहे हैं इस पे क्लिक करेंगे और यहां पर आपको करना है merge document मैं ने क्लिक कर दिया अब वो पूछेगा documents कहां पर है तो उपर जो है plus का button आप देख रह नेक्स डॉक्मेंट यह था request form इसको भी select कर लिया इन दोनों को select कर लिया हमने अब इन दोनों के पाद यह नीचे आप देख रहे हैं यह वाला जो button आ रहा है यह merge का button है इस वाले button पे जो हम click कर देंगे क्लिक कर दिया तो लिखा रहा है merging one of document और two of documents तो यह दोनों documents को merge कर दिया जाएगा अब यहाँ पर दीखेगा save का option आ रहा है हो click on save और यहाँ पर पूछेगा कहां पर आपको करना है तो हम यहाँ पर authorized path पर कर लेते हैं यहाँ पर इस तरह से आप यहाँ यह देखेगा यहाँ पर name दे सकते हैं तो मैं यहाँ आपर लिख देता हूँ merge the document और मैं आपर इसको करता हूँ create यह देखेगा यहाँ पर यह वाला merge document मेरा आ रहा है document को मैं click करूँ यहाँ पर जो दो PDF हैं वो देखेगे यह first PDF यह रहा और इसको मैं नीचे scroll करूँ तो दूसरा PDF यह रहा So this is how you can merge two different documents only from your mobile itself So दोस्तों I hope यह वीडियो आपको पसंद आया हो अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को like कीजिए और चैनल को subscribe करना बिलकुमत भूलेगा This is Amit Kashyap signing off and thanks for watching this video दोस्तों